पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से एक्सेल की फाइल से आप डेटा लेके आते हैं। अब एक्सेल की फाइल से आगे डेटा को व्यू कैसे करना है वो बताऊं, की ख्याल है, दस दें। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। तुम सीख भी रहे हो ना, पक्की बात है, that's good. Let's jump into the screen. यहाँ पे मैं tableau को बंद करता हूँ और शुरू से आपको दिखाता हूँ भाई डेटा हमने किस तरीके से load किया है। यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ और जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था कि आपकी डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक फोल्डर बना होगा माई tableau Repository, और डेटा रिसोर्सेज के अंदर यहाँ पे आप अपना डेटा रख सकते हैं। क्योंकि ये tableau Public है, I will click on the left side here. मैं अगर इसको जूम इन करूं तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से मैं डेटा लूँगा, इस पर क्लिक करूँगा, ओपन कर लूँगा, तो ये मेरे पास डेटा इस तरीके से ओपन हो गया। It's very simple, very very easy, ठीक है। और वो आपने सुना ही होगा ना, सेम सेम बट डिफरेंट, तो ये आप यही समझ लें कि tableau और एक्सेल सेम सेम एक ही तरह के लगते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, अगर मैं डेटा को व्यू करना चाहता हूँ तो मैं डेटा पे आऊँगा, इस जगह के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड you will see कि मेरे पास कुछ विंडो ओपन हो जाएगी लाइक this. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेटा कितना बड़ा है, पच-, पंद्रह, अ, पंद्रह सौ चौंतीस रोज़ हैं, one five three four rows and एक सौ पैंतालीस फील्ड्स, यानी कि आपके कॉलम्स जो हैं वो एक सौ पैंतालीस हैं। अगर आप यहाँ से शिफ्ट दबा के स्क्रॉल करेंगे तो आपको लेफ्ट टू राइट आप चले जाएंगे। अच्छा खासा बड़ा डेटा है ये, ठीक है। और अगर आप ऊपर से नीचे आएंगे तो आप इस तरीके से स्क्रॉल कर सकते हैं एंड you can see के डेटा आपके पास अपीयर होता जाएगा। तो ये एक अच्छा खासा बड़ा Dataset है अगर आप गौर करें। और अगर मैं जूम आउट करूं, हम इस Dataset की अगर स्पेस देखें तो इट्स अराउंड, uh, 1.26 MB, यहाँ पे आ रही 1.26 MB। So this is the space of this data. यहाँ से हमने डेटा व्यू किया, you can see कि ये यूनिवर्सिटीज़ का Dataset है। और अगर आपको Dataset का नहीं पता कि कौन सा Dataset हमने जो है वो load किया है, मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको बंद करता हूँ और दोबारा से अपने डेस्कटॉप पे जाता हूँ, इसको डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे राइट साइड के ऊपर जब हमारे पास कोई भी, अ, जो हमारा वर्जन ओपन हो जाएगा, सैम्पल Dataset पे हम क्लिक करते हैं and then I will go back, और यहाँ से सुपर स्टोर सेल्स का डेटा भी मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। मैंने ये क्लिक किया, ये डेटा डाउनलोड हो गया। इट्स कदरे फास्टर। तो मैं डेटा उठाता हूँ डाउनलोड फोल्डर से, सैम्पल स्टोर का डेटा उठाता हूँ, कॉपी करता हूँ, डॉक्यूमेंट्स के अंदर यहाँ पे tableau Repository डेटा सोर्स के अंदर इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो मेरे पास सैम्पल सुपर स्टोर का डेटा भी है which is also 3.2 MB। Let's see अब ये कितना बड़ा Dataset है। मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ, इस Dataset को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप देखेंगे it will take more time than the other data set. और यहाँ पे हमारे पास तीन शीट्स हैं, ऑर्डर्स की शीट है, पीपल की शीट है एंड रिटर्न्स की शीट है, ठीक है। So we have three sheets here. मैं ऑर्डर्स की शीट को व्यू करता हूँ and then you will see कि हमारे पास यहाँ पे कैटेगरी, सिटी, 21 फील्ड्स हैं और 9994 हमारे पास रोज हैं। सो ये कदरे छोटा Dataset है as compare to the other one. मैं यहाँ से पीपल की शीट को ओपन करता हूँ, then you will see कि हमारे पास डिफरेंट किस्म का पर्सन एंड रीजन यहाँ पे दो किस्म के Dataset हैं, चार रोज हैं, दो फील्ड्स हैं। And then we have returns का Dataset कि हमारे पास ऑर्डर आईडी क्या थी और रिटर्न क्या हुआ है, ठीक है। So here if I click on the order, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास ऑर्डर के अंदर कस्टमर की आईडी भी है and then we have order ID as well. तो एक ऑर्डर आईडी हमारे पास यहाँ पे मौजूद है और दूसरा हमारे पास सिटी भी यहाँ पे मौजूद है एंड कंट्री भी। Same thing goes in the people. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास पर्सन का नाम भी है एंड रीजन का नाम भी है और ये सिर्फ चार रोज है। और अगर आप यहाँ पे रिटर्न में देखें तो हमारे पास यहाँ पे सारा का सारा डेटा जो है वो मौजूद है, यानी कि ऑर्डर आईडी जो रिटर्न हुई या नहीं हुई, ये दोनों डेटा को कनेक्ट हम कर सकते हैं रिटर्न्स के और ऑर्डर के, ठीक है। पहली चीज़ तो ये जो मैंने आपको बतानी थी कि आप डेटा को कनेक्ट भी कर सकते हैं। सेकंड थिंग इज कि मैं tableau को ओपन करके उसके अंदर अपनी मर्जी का डेटा भी अपलोड कर सकता हूँ, कोई भी अपनी मर्जी का डेटा। जैसे मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अ, टाइटैनिक डेटा। तो केगल पे जाके हम टाइटैनिक का डेटा जो है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली मैं डेटा पे क्लिक करके यहाँ से इसको मैं थोड़ा जूम इन जूम आउट कर लूँ क्योंकि it's too much zoomed, too much zoomed. Okay, I have to sign in, मुझे साइन इन करना पड़ेगा केगल पे, तो मैं यहाँ पे पहले साइन इन कर लेता हूँ क्योंकि ज़ाहिर बात है उस पर जो मेरा ईमेल है that is totally different, I don't want to share that email. So ये आपके सामने इस तरीके से मैंने साइन इन कर लिया। साइन इन करने के बाद we have data card down there और ये हमारे पास ट्रेन का डेटा जो है, मैं इसको राइट क्लिक करके या यहीं से मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये मेरे पास ट्रेन की सी एस वी फाइल आ गई। अब मैं क्या करूँगा, इस सी एस वी फाइल को डाउनलोड से उठाऊँगा, कॉपी करके डॉक्यूमेंट्स के अंदर my tableau repository data sources यहाँ पे पेस्ट करूँगा and then I will rename this as Titanic, ठीक है। और आप एक और काम भी कर सकते हैं, आप राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ देख सकते हैं कि ये Dataset सी एस वी का है या कौन सा है। तो ये सी एस वी फाइल है और ये वी एस कोड के साथ मैं इसको यूजुअली ओपन करता हूँ, but it's fine. Now we can do what, we can actually import text file. Titanic को मैं क्लिक करूंगा और आप देखें कि टेक्स्ट फाइल ही कॉमा सेपरेटेड फाइल होती है। तो यहाँ पे हमारे पास आ रहा है टी एस वी यानी कि tab separated values, comma separated values and tab और कॉमा दोनों आ जाएंगी। तो हमारे पास ये जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे पास टाइटैनिक का डेटा है, मैंने इसे ओपन किया and now you will see कि हमारे पास Dataset यहाँ पे आ चुका है। और जैसे मैंने इसको सी एस वी फाइल को ओपन किया तो पूरे का पूरा डेटा यहाँ पे नीचे भी ओपन हो गया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पैसेंजर आईडी है, सर्वाइव्ड है, पी क्लास है, नेम है, सेक्स है, एज है, sibling spouse and so on and so forth है, ठीक है। सो हमारे पास इस तरीके से डेटा आ गया और यहाँ पे डेटा की टाइप आ रही है which we will consider in a minute. But आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद डेटा को खुद से सेपरेट विंडो में भी व्यू कर सकते हैं एंड आप यहाँ पे डेटा की बेस पे चेक भी कर सकते हैं कि कौन सी रो को आपने लेके आना है, ठीक है। And this is how you can actually view the data, look into the data and then you can proceed with the data. यहाँ तक क्लियर हो गया किस तरीके से आप Dataset को handle करते हैं, सी एस वी फाइल कैसे लेके आते हैं, एक्सेल की कैसे लेके आते हैं, टी एस वी भी ले सकते हैं and there are many other files जो स्टेटिस्टिका या किसी अदर सॉफ्टवेयर में आपने लेके आए हैं उसको भी यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। गूगल शीट्स का डेटा डायरेक्टली आप कहाँ से लेके आएंगे, जो मैंने आपको दिखाया था, सर्वर से डायरेक्टली आप फैच कर सकते हैं। You can do a lot of other things. Like share subscribe करें because in the next video I am going to show you कि डेटा के टाइप्स आपने tableau के अंदर कैसे देखनी। समझ गए? ओके।